Jhoot Se Door, KhabronSeBharpoor.
आज इतना बड़ा मसला हो गया, दिल्ली राजधानी है हिंदुस्तान की, उसके 50 किलोमीटर के अंतराल के अंदर नोएडा दादरी में इतना बड़ा मसला हो गया, उन कातिलों को अब तक नहीं पकड़ा गया। कहाँ चले गए वो कातिल? गायब हो गए, जमीन निकल गई, आसमान खा गया, क्या हुआ?
जिस तरह से मुल्क में Lynching की घटनाएं एक के बाद एक बढ़ रही हैं और आए दिन कहीं ना कहीं कोई ना कोई Lynching की घटना होती रहती है। अभी हाल ही में दादरी से एक कैब ड्राइवर अपने घर त्रिलोकपुरी तशरीफ ला रहे थे, इसी दौरान उनके साथ Lynching हुई। इस पूरे मामले पर हमारे साथ कांग्रेस पार्टी के उपाध्यक्ष AliMehdi बातचीत करने के लिए मौजूद हैं। अली साहब, आपका स्वागत है।
शुक्रिया भाई।
आज आप गए थे उन परिजनों से मिलने के लिए, कैसा एक्सपीरियंस रहा, क्या है वहां का माहौल, किस तरह से वो लोग सोच रहे हैं?
भाई, Aftab आलम साहब जो टैक्सी ड्राइवर थे, जो मुझे उनके वालिद ने और उनके बेटे साबिर ने मुझे बताया, क्योंकि आज त्रिलोकपुरी में गया था, वो त्रिलोकपुरी में रहते थे। उन्होंने बताया कि गुड़गांव से एक सवारी उन्होंने ली थी जो बुलंदशहर जानी थी, और जब बुलंदशहर से वो दिल्ली की तरफ आ रहे थे तो दादरी से पहले एक टोल प्लाजा पड़ता है, जहां पर जब गाड़ी रुकी तो कुछ तीन चार लड़के थे जिन्होंने जबरदस्ती उस गाड़ी के अंदर वो घुसे। उन्होंने मना किया कि मैं कोई, क्योंकि मेरी कैब है, मैं ऐसे किसी को लेके नहीं आता। उन्होंने कहा नहीं, हमें आगे तक नोएडा तक छोड़ दो। बहरहाल वो बैठे, उन्होंने उनको बिठाया और जब आगे चले तो आगे चलने के बाद उन्होंने उनका नाम वाम पूछा, उन्होंने अपना नाम बताया। उन्होंने कहा कि आप शराब उन्होंने निकाली और उन्होंने कहा कि हम लोग शराब मतलब शराब पीना शुरू किया। तो Aftab आलम ने मना किया कि मेरी गाड़ी में आप शराब मत पीजिए, मैं एक मुसलमान हूं और मुझे शराब से घिन है, मुझे शराब हमारे लिए हराम है। तो उन्होंने कहा अरे कोई दिक्कत नहीं है, तुम मुसलमान हो तो क्या हुआ, हमारे भी कई मुसलमान दोस्त हैं जो पीते हैं, जो उन लोगों ने कहा तो पी, हमारे साथ शराब पियो। उन्होंने कहा कि मुझे इस तरीके की बात आप मत करिए। जब उनको उन्होंने कहा, जब उनके बेटे ने कहा, जब उनको लगा होगा कि शायद कुछ इस तरीके की वारदात उनके साथ घट सकती है, कुछ गलत लोग उनकी गाड़ी में बैठ गए, तो उन्होंने अपने बेटे को फोन मिला के दबा के छोड़ दिया। अब उनका बेटा ये बताता है साबिर के मैं वहां से सुन रहा था मेरे वालिद की जो बातें हो रही थी, और उस उनके बेटे ने ही बताया कि उस रिकॉर्डिंग में ये आया कि बाद में उन्होंने उसको मारना शुरू किया, उनके वालिद को, Aftab आलम को, और उनसे कहा कि जय सिया राम का नारा लगाओ और ये शराब पियो। जब उन्होंने नहीं किया तो मारना शुरू किया। थोड़ी देर के बाद उनका मोबाइल बंद हो गया, जो उन, उन्होंने फिर मिलाया तो स्विच ऑफ था। अब ये सुनकर वो बहुत घबरा गए। उन्होंने मयूर विहार पुलिस स्टेशन में जाके कंप्लेंट करी। उन्होंने कहा कि हम तो नहीं ट्रेस कर सकते, हमारा मामला नहीं है, दादरी का मामला है। तो उन्होंने फिर भी पुलिस वालों ने कहा कि आप दादरी जाइए। वो लोग दादरी के लिए निकल पड़े, जहां भी नोएडा, जहां तक लास्ट उनकी बात हुई थी कि मैं बुलंदशहर से निकला हूं, तो उनको दिमाग में रूट था कि यहाँ से रूट से वो आते हैं। तो वो लोग गए। जाने के बाद उन्होंने वहां थाने में, किसी एक थाने में जाके जब बात करी तो वहां से कुछ पता चला कि हाँ ऐसा कुछ इंसिडेंट हुआ है। तो उसी थाने के पांच किलोमीटर के आगे वो जब गए वहां से गाड़ी से, तो उनको अपने बाप की गाड़ी वहां पर खड़ी मिली, लेकिन उसमें कोई था नहीं। वो आसपास के पुलिस स्टेशन में गए, उन्होंने बहुत मुश्किल से बात करने के बाद पता चला कि किसी अस्पताल में एक इसी गाड़ी में से किसी की किसी को लेके पुलिस वाले गए। तो जब वो वहां पहुंचे, डॉक्टर से बात करी तो डॉक्टर ने बताया कि लाते ही उनकी मौत हो चुकी थी, इंतकाल हो चुका था। तो उनका कहना यह है कि डेढ़ दो घंटे पुलिस ने हमारे इसी चीज में वेस्ट कर दिए कि अभी लेके चलेंगे। जो पोस्टमार्टम की रिपोर्ट थी उससे पता चला कि उनके सर में बॉटल मारी गई, गले को दबाया गया, उनकी छाती पर चाकू के निशान थे, गर्दन पे एक चाकू का निशान था और बहुत ही बेदर्दी के साथ Aftab आलम को मारा गया। मैं आपको मोहम्मद अहमद भाई बता दूं, अभी मैंने एक ट्वीट किया जिसमें मैंने उत्तर प्रदेश की पुलिस को और नोएडा की जो कमिश्नर हैं उनको टैग किया। तो अभी उनका मेरे पास ट्वीट पे मैसेज आया और उन्होंने मुझे मैसेज दिया है कि दो दिन पुराना वहां के एसएसपी का मेरे ख्याल से वीडियो है जिसमें एसएसपी साहब ये कह रहे हैं कि हमने तफ्तीश करी तो ये क्योंकि सीएनजी पंप पे भी वो रुके थे पेट्रोल सीएनजी डलाने के लिए, तो वहां की एक सीसीटीवी फुटेज आई है और वो ये कह रहे हैं एसएसपी उसमें कि जय सिया राम जो है वो इनको बोलने के लिए नहीं बोला, वो जो वहां पर सीएनजी पंप पर आदमी खड़ा हुआ था उसको बोलने के लिए बोला। तो मेरी समझ में ये बात नहीं आ रही, अभी एफआईआर में पढ़ नहीं पाया क्योंकि अभी मेरे पास आई है, लेकिन उसने बताया कि इसमें लूटपाट का उन्होंने जो है लूटपाट दिखाई है एफआईआर में, उस वो धाराएं लगाई हैं। बहरहाल बताने पर यह पता चला कि ना कोई लूटपाट हुई है, अगर लूटपाट होती तो उनकी गाड़ी को भी लूट लेते, उनकी पर्स को वो लेके चले जाते, पैसे निकाल लेते, ऐसा कुछ नहीं हुआ। पता नहीं क्यों उत्तर प्रदेश की पुलिस जो है इसको Lynching का मामला ना बताते हुए वो कह रहे हैं कि इसका किसी धर्म से लेना देना नहीं है। हमारा मकसद ये नहीं कि धर्म से लेना देना है, लेकिन अगर बेटे ने अपने बाप की आवाज सुनी, अपने बाप की बात सुनी कि उससे कहा गया कि आप ये धार्मिक नारा लगाइए, तो इस तरीके के हालात जो उत्तर प्रदेश के अंदर हो चुके हैं, और ये एक बात नहीं है। अभी हरियाणा के अंदर जैसे आपको आपने अभी देखा कि एक एक आदमी का जो जो नाई था उसका बेचारे का हाथ काट दिया गया क्योंकि उसके हाथ पर एक टैटू बना हुआ था जिससे ये पता चलता था कि वो किसी एक मजहब से ताल्लुक रखता है। तो मेरा मकसद ये है कहने का कि जो हिंदुस्तान, जो हमारा ये मुल्क, जो गंगा जमनी तहजीब के का मरकज कहा जाता है, जो गंगा जमनी तहजीब के ऊपर जिसकी नींव रखी गई है, वहां इंसानियत को क्या हो चुका है।
कोई अब उत्तर प्रदेश हो चाहे हरियाणा हो, यहाँ पर जो सरकारें हैं वो मौन व्रत धारण किए हुए हैं। वो कोई आज छह तारीख से आज इतना वक्त हो गया, कोई एक स्टेटमेंट किसी मंत्री का, किसी एक अधिकारी का बयान नहीं आता। एक आदमी की इतनी भयानक तरीके से हत्या कर दी गई, उसका बेटा रो रहा था और मुझसे सिर्फ एक ही बात कह रहा था कि भाई हमें कुछ नहीं चाहिए, बहुत सारी आम आदमी पार्टी और एसडीएफआई और कौन-कौन लोग हमारे पास आए हैं, सिर्फ हमसे मिले हैं, हमें कह के गए, लेकिन हमें उम्मीद है कि हमें कम से कम इंसाफ तो मिले। वो नहीं चाहते कि उनको कोई मुआवजा दिया जाए या कुछ। एक ही आदमी था वो जो घर को चलाने वाला था, बेटा छोटा है, पंद्रह सोलह साल का बच्चा है, बुजुर्ग बाप हैं और कोई नहीं है उनके, वही गाड़ी चलाया करते थे। तो वो, लेकिन उसके बावजूद भी वो लोग कोई ये मांग नहीं कर रहे कि हमें कोई पैसा दीजिए या कुछ दीजिए। वो तो सिर्फ इतना कह रहे हैं कि हमें इंसाफ दे दीजिए। वो बच्चा कह रहा है कि मेरे बाप के साथ जो हुआ है मुझे इंसाफ तो दे दो, मैं अपने बाप के कातिलों को जेल की सलाखों के पीछे देखना चाहता हूं। आज इतना बड़ा मसला हो गया, दिल्ली राजधानी है हिंदुस्तान की, उसके पचास किलोमीटर के अंतराल के अंदर नोएडा दादरी में इतना बड़ा मसला हो गया, उन कातिलों को अब तक नहीं पकड़ा गया। कहां चले गए वो कातिल? गायब हो गए, जमीन निकल गई, आसमान खा गया, क्या हुआ? कोई बोलने के लिए तैयार नहीं है। उत्तर प्रदेश के अंदर मुसलसल इसी तरीके की चीजें हो रही हैं, लेकिन कोई इसका संज्ञान लेने के लिए तैयार नहीं। मैं मोहम्मद अहमद भाई, आपको, आपको, मैं, मुझे दिल से खुशी है इस बात की, और मैं आपको मुबारकबाद इस चीज के लिए देना चाहता हूं कि आपने एक अच्छा पत्रकार होने के जरिए इस चीज को उठाने की बात करी।
अभी
मैं देख रहा हूं कोई इस बात को उठा नहीं रहा, कोई मीडिया चैनल नहीं दिखा रहा, कहीं पर ये आ नहीं रहा। बड़े अफसोस की बात है ये।
अभी उस फैमिली के साथ जो आप मिले हैं, कैसा माहौल है उस फैमिली के अंदर? वो लोग क्या महसूस कर रहे हैं, डरे हुए हैं, नहीं है, क्या चाहते हैं?
भाई डरे हुए हैं, डरे। उनका बेटा जब मैं पहुंचा हूं, क्योंकि मैं नमाज के बाद पहुंचा, वहां पौने दो बज गए थे। मेरे साथ वहां लोकल लीडर जो हमारे चुनाव लड़े थे विजय कुमार, वो भी हमारे साथ थे, और बाकी वहां के जो मुकामी लोग थे वो भी मेरे साथ थे। वो वो जो बच्चा था वो नमाज पढ़ के आया और मैं उनके घर पे खड़ा था, तो बेटा मुझे उसका, उनका बच्चा मुझे कहने लगा कि भाई मैं एक बात और कहना चाहता हूँ आपसे, मैं स्कूल मतलब मैं बाहर निकलने में डर रहा हूँ, मैं दो दो तीन तीन लोग हम इकट्ठे होके निकल रहे हैं कि पता नहीं, क्योंकि मेरी, मैंने रिकॉर्डिंग करी है, मैंने पुलिस को दी है, कोई आके मुझे ना मार दे, ये भी खौफ उनके दिल में है। वो मुझे कितनी मुश्किल से, कितनी, जब मैंने उसको बताया कि भाई आप परेशान ना हो, मुझे बताएं अपने दिल का हाल, वो बताने में डर रहा था। जिसका एक जिस
क्या इस मामले में पुलिस अधिकारियों से आपने बातचीत की थी?
देखिए मेरी अभी, क्योंकि मैं आज मिल के आया हूं भाईजान उनसे, एफआईआर की कॉपी अभी मुझे मिली है। इसके बाद अभी क्योंकि उत्तर प्रदेश के जो हमारे कुछ लोग हैं उनसे भी मेरी बात हो रही। मैं जी
हमारा मुल्क एक डेमोक्रेटिक कंट्री, डेमोक्रेटिक सेटअप है। हर आदमी को अपने मजहब पर, अपनी ज़ात पर, अपने धर्म पर पूरी, चाहे वो आस्था हो, काम करना, सब कुछ आज़ादी हासिल है।
अकेले हम उत्तर प्रदेश में देख पा रहे हैं इस तरह प्रियंका गांधी वाड्रा इन मुद्दों को मुखर होकर उठा रही हैं, बाकी दूसरा विपक्ष भी खामोश है, क्या वजह है?
देखिए, मैं यही आपसे आप के माध्यम से कहना चाहता हूं, बहुत ही अफसोस है मुझे उन लोगों पर जो माइनॉरिटी का वोट लेने के लिए चुनाव में बहुत जल्दी आ जाते हैं। कभी वो साइकिल के रूप में आते हैं, कभी क्या हाथी के रूप में आते हैं, और कहीं ना कहीं माइनॉरिटी के जो लोग हैं वो उन पे भरोसा भी कर लेते हैं कि शायद ये हमारी कुछ बात करेंगे। आज मैं ये कहना चाहता हूं आपसे, बड़े खुल के कह रहा हूं, आज कहाँ गए अखिलेश यादव, आज कहाँ गई मायावती, मुझे बताइए आप। आज कहाँ गए वो चंद्रशेखर आजाद जो जामा मस्जिद की सीढ़ियों से दिल्ली में अपने आप को जिनको पुलिस पकड़ के ले जाती थी। आज दिल्ली के अंदर दंगे के अंदर इतने बच्चों को पकड़ा जा रहा है, आज कहाँ गए वो रहनुमा सारे जो यहाँ पर आके बड़ी बड़ी बातें किया करते थे। मैं ये पॉलिटिकल बात नहीं कर रहा, लेकिन मैं बड़े बड़े फख्र के साथ कहता हूं मोहम्मद अहमद भाई, मैं चुनाव लड़ा हूं, मैं चुनाव हारा हूं, मेरी जमानत जब्त हुई है और Muslim इलाके से मैं चुनाव लड़ा। मैं अपनी बात करता हूं, पर्सनल कांग्रेस पार्टी की भी छोड़िए, पर्सनल बात करता हूं। जब से दिल्ली के अंदर दंगे हुए, आप जानते हैं, मुसलसल देख रहे हैं, एक दिन भी हम लोग बैठे नहीं है। हमने ना जीतने के बाद भी वो काम किया है जो एक पॉलिटिकल आदमी को, जो जो पॉलिटिक्स में लोगों की सेवा करने के लिए जाता है वो करता है। बहरहाल ये एक अलग बात है। जहां तक बात उत्तर प्रदेश की है, अगर आप देखेंगे पिछले कई, और इस लॉकडाउन में देखिए, उससे पहले देखिए, प्रियंका गांधी जी मुसलसल लोगों के बीच में जाकर और उनकी आवाज उठाने का काम कर रही हैं। जी
मुझे ब्रीफ में बताएं, ये टू स्टेट का मामला है, यूपी का भी मामला है, दिल्ली का भी मामला है।
जी
दिल्ली में कांग्रेस पार्टी और यूपी में कांग्रेस पार्टी इसको, इस मुद्दे को किस तरह से लेकर के आगे जाएंगे ताकि विक्टिम फैमिली को जस्टिस मिल सके?
देखिए, हम लोगों का साफ मामला है कि जहां तक सवाल है उनको उनको इंसाफ चाहिए। वो ये कह रहे हैं कि हमें इंसाफ चाहिए, हमारे वालिद का, उनके फादर कह रहे थे मेरे बेटे का, जो इतनी भयानक तरीके से, इतनी बेदर्दी से इंसानियत को तार तार करती हुई हत्या करी है, उसमें हमें इंसाफ चाहिए। अब मैं आज मिलके आया हूं, मैंने उनकी एफआईआर भी ले ली है, अभी मैं लीगल ओपिनियन भी ले रहा हूं, बात कर रहे हैं, और जो पुलिस मतलब जो हाई लेवल पे पुलिस ऑफिसर्स हैं, चाहे वो डीजीपी हो, चाहे वो नोएडा का जो भी वो एरिया आता है उसके कमिश्नरेट हो, वहां पर हम जाके बात करेंगे और अपनी लीडरशिप को बता के उनको भी इन्वॉल्व करेंगे कि पूरी तरीके से इस मामले का संज्ञान ले और हमारी तरफ से, कांग्रेस की तरफ से एक विपक्ष होने के नाते जितना कुछ हम कर सकते हैं उसमें चाहे हमें कुछ भी करना पड़े, हम पूरी कोशिश करेंगे।
कि उस परिवार को इंसाफ मिले और उन कातिलों को सख्त से सख्त सजा मिलनी चाहिए। उसके लिए चाहे हमें अगर अपने भी वकील लगाने पड़ेंगे तो हम उससे भी पीछे नहीं हटेंगे। उस पर सारी चीजों पे अभी हम लोग, क्योंकि आज ही मैं मिलके आया हूं, इंशाल्लाह चर्चा करके इसको आगे कैसे बढ़ाना है, शाना बशाना मैं बोल के आया हूं कि उनके साथ हैं
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। हम उम्मीद करते हैं कि विक्टिम फैमिली को इंसाफ मिले जल्द से जल्द।
इंशाल्लाह।
हमसे बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका।